और अब खबर दिल्ली एनसीआर से जुड़े लोगों के लिए। दिल्ली गुरुग्राम रोड आज से रंगपुरी से राजोकरी के बीच में 500 मीटर के दायरे में दिल्ली से गुरुग्राम की तरफ बंद किया गया है। इससे पहले इससे दिल्ली जयपुर जो हाईवे है उस पर भारी ट्रैफिक जैम है। ट्रैफिक को सर्विसलेन से निकाला जा रहा है। दरअसल इस रोड से द्वारका एक्सप्रेसवे के लिए लिंक रोड बन रहा है और इसके चलते दो अंडरपास और एक फ्लाईओवर बनना है और इसके लिए अगले 90 दिनों तक दिल्ली-जयपुर हाइवे यहां पर बंद रहेगा। अभी ट्रायल है, अगर सब कुछ ठीक रहा तो इस हाईवे के दोनों कैरिजवे बंद हो जाएंगे और दोनों तरफ से ट्रैफिक को सर्विसलेन से निकाला जाएगा। हाईवे बंद होने से दिल्ली से गुरुग्राम जाने वाले लोग घंटों ट्रैफिक जैम में फंसे हुए आ नजर आ रहे हैं और साथ ही बहुत ही मुश्किलें भी झेल रहे हैं। ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी Mukesh Singh Sengar.
इस वक्त मैं हूं दिल्ली एयरपोर्ट के पास दिल्ली-जयपुर हाइवे पर और यहां पर शिव मूर्ति के पास दिल्ली पुलिस ने इस हाईवे को फिलहाल बंद करवा दिया है। आप देखें कि जो रास्ता दिल्ली से गुरुग्राम जा रहा है उसको बंद कर दिया गया है और हाईवे के बगल में एक सर्विस लेन बनाई गई है और वहां पर ट्रैफिक को डाइवर्ट किया जा रहा है, क्योंकि आप देखें कि इस हाईवे पर सामने जो है द्वारका एक्सप्रेस द्वारका एक्सप्रेसवे निकल रहा है और द्वारका एक्सप्रेसवे की वजह से यहाँ पर एक, अ, फ्लाईओवर बनना है और दो अंडरपास बनने हैं। इसके चलते इस रास्ते को 90 दिन के लिए बंद किया गया है। अभी एक तरफ का कैरिजवे बंद है और अगले एक या दो दिन में जो रास्ता गुरुग्राम से दिल्ली आता है इसको भी बंद किया जाएगा और ट्रैफिक जो है बगल में जो सर्विस लेन बनी है उस सर्विस लेन से निकाला जाएगा। तो अभी के लिए गुरुग्राम से दिल्ली का रास्ता खुला है, लेकिन कल या परसों में इस रास्ते को भी बंद किया जाएगा और ट्रैफिक को ये जो बगल में सर्विस लेन बनाई गई है यहाँ से निकाला जाएगा। तो 90 दिन इस हाईवे पर काम चलना है। दिल्ली से जयपुर का हाईवे जो है यहाँ पर, अ, जिस तरह से बंद हुआ है उसके बाद यहाँ पर ट्रैफिक यहाँ पर स्लो है, लेकिन इसके पीछे आप देखें कि जो लोग दिल्ली से गुरुग्राम की तरफ आ रहे हैं करीब करीब 3 किलोमीटर लंबा जाम लगा हुआ है और लोग घंटों से जाम में फंसे हुए हैं, क्योंकि यहाँ पर जो सर्विस लेन है वो छोटी है, हाईवे फिलहाल बंद है, इसके चलते लंबा ट्रैफिक जाम लगा हुआ है। आप देखिए कि ट्रैफिक जाम को ठीक से चलाने के लिए यहाँ पर दिल्ली ट्रैफिक पुलिस के जवान भी यहाँ पर तैनात हैं और जो यहाँ पर कंपनी ये काम करवा रही है उस कंपनी के कर्मचारी भी यहाँ पर तैनात हैं। तो यहाँ पर आप देखिए कि किस तरह से ट्रैफिक पुलिस ट्रैफिक को संभाल रही है, लेकिन ये मुश्किल अगले 90 दिनों तक बढ़ने वाली है। हालांकि अभी एक दो दिन ट्रायल रहेगा और सब कुछ ठीक रहा तो फिर 90 दिन के लिए ये जो हाईवे है वो पूरी तरह से बंद होगा। चाहे आप दिल्ली से गुरुग्राम जा रहे हों या गुरुग्राम से दिल्ली आ रहे हों, आपको जो बगल में सर्विस लेन बनाई गई हैं उन सर्विस लेन से निकलना होगा, जिसके चलते लंबा ट्रैफिक जाम लगेगा। और ट्रैफिक पुलिस ने कहा है अगर ट्रैफिक से बचना है तो वैकल्पिक रास्तों का इस्तेमाल करें। ख़ासतौर से जो एमजी रोड है, मेहरौली बदरपुर रोड, मेहरौली गुरुग्राम रोड, उस रास्ते का प्रयोग करें, इस रास्ते का प्रयोग ना करें। तो यहाँ पर आप देखें कि इस तरह से ट्रैफिक को डाइवर्ट किया गया है। बगल में सर्विस लेन है, सर्विस लेन पर पूरा ट्रैफिक जा रहा है और ये जो मेन रास्ता है हाईवे का, इसको फ़िलहाल बंद किया गया है। अभी उस तरफ का रास्ता खुला है, लेकिन कल या परसों में गुरुग्राम से दिल्ली आने का रास्ता भी बंद हो जाएगा। तो ये लगातार यहाँ पर ट्रैफिक जाम की समस्या अगले 90 दिनों तक रहेगी और घंटों घंटों लोग ट्रैफिक जाम में फंस रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो मेन रास्ता है उसको बंद कर दिया गया है और पूरा जो ट्रैफिक है वो सर्विस लेन पर डाइवर्ट किया जा रहा है। तो अगले 90 दिनों में जो दिल्ली-जयपुर हाइवे है, यहाँ से ऊपर से जो द्वारका एक्सप्रेस वे है वो गुजरेगा। एक बड़ा फ्लाईओवर बन रहा है और साथ में दो अंडरपास बन रहे हैं, जिसके चलते 90 दिन के लिए यहाँ पर इस रास्ते को बंद कर दिया जाएगा और जो ट्रैफिक है उसको सर्विस लेन से निकाला जाएगा। नई दिल्ली से कैमरामैन सचिन गुप्ता के साथ मैं Mukesh Singh Sengar, NDTV India.